अस्सलामुअलैकुम, RNN news के साथ मैं हूं रुबाब बख्त। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आला sindh सैयद मुराद अली शाह की हिदायत पर मुल्क की पहली ख्वाजा सरा डॉक्टर सारा गुल को JPMC में हाउस जॉब का ऑर्डर दे दिया गया। आज चेयरमैन PPP Bilawal Bhutto Zardari ने वज़ीर आला sindh को डॉक्टर सारा को फौरी हाउस जॉब देने की हिदायत की थी। डॉक्टर सारा मुल्क की पहली ख्वाजा सरा डॉक्टर हैं जिन्हें JPMC में हाउस जॉब की मुलाजमत दी गई है। वज़ीर आला sindh ने डॉक्टर सारा गुल को हाउस जॉब मिलने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी के हुकूमत ख्वाजा सराओं को हर शोबे में आगे लाने के लिए इकदाम कर रही है। उन्होंने कहा कि हम ख्वाजा सराओं को हर शोबे में इज्जत और एहतराम दिलवाएंगे। डॉक्टर सारा गुल ने आज JPMC के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर शाहिद रसूल से मुलाकात की और हाउस जॉब ऑर्डर दिया। Pakistan रेंजर्स sindh और एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर मुश्तरका कार्रवाई करते हुए अंदरून sindh के इलाके उमरकोट से मुलजिम मोहम्मद हुसैन सीना को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से 41.90 किलोग्राम हीरोइन बरामद कर ली गई है। गिरफ्तार मुलजिम को बीमा बरामद शुदा मंशियात मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स के हवाले कर दिया गया है। अवाम से अपील है कि ऐसे अनासर के बारे में इतला फौरी तौर पर करीबी rangers check post, rangers helpline 1101 पर कॉल के जरिए दें। आपका नाम सीगा राज में रखा जाएगा। ANF intelligence और ANF की karachi में बड़ी कार्रवाई, मंशियात नेटवर्क के 3 कारिंदे गिरफ्तार। मुलजिमान से मजमूई तौर पर 94.800 किलोग्राम चरस बरामद हुई। कार्रवाई के दौरान मजमूई तौर पर 1200 ग्राम चरस के 79 पैकेट बरामद हुए। जौहर चौरंगी के करीब दौरान तलाशी रिक्शे से 2 पैकेट चरस बरामद हुई। गिरफ्तार रिक्शा ड्राइवर मोहम्मद आसिफ की निशानदही पर ANF का गुलिस्तान जौहर में वर्कशॉप पर छापा। वर्कशॉप में खड़ी सलमान जमान और सईद खान नामी 2 मुलजिमान की टोयोटा विट्स कार से 47 पैकेट चरस बरामद हुई। गिरफ्तार मुलजिमान की निशानदही पर ANF ने सफूरा गोट में मुलजिम सईद खान के घर छापा मारा। मुलजिम के घर से मंशियात के लिए बनाए गए खुफिया खानों से 30 पैकेट चरस बरामद हुई। गिरफ्तार मुलजिमान बलूचिस्तान और पेशावर से मंशियात karachi स्मगल करके मकामी मंशियात फरोशों को फरोख्त करते हैं। नेटवर्क के मजीद कारिंदों की गिरफ्तारी के लिए मुलजिमान से तफ्तीश जारी है। मुलजिमान के खिलाफ ANF police station में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। हुकूमत ने नवाज शरीफ की रिपोर्ट जाली करार देकर अदलिया से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। वफाकी हुकूमत ने नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट को जाली करार दे दिया और अदलिया से सख्त नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी का कहना है कि अमरीका में बैठा ज़ाती मुआलिज लंदन में मौजूद नवाज शरीफ की जाली मेडिकल रिपोर्ट्स बना रहा है। उन्होंने कहा कि यह अदालती निज़ाम और कानून का मजाक उड़ाने के सिवा कुछ नहीं। झूठी रिपोर्ट से मसला हल नहीं होगा। नवाज शरीफ अवाम के पैसे वापस करें, आराम से लंदन में रहें। नवाज शरीफ की ताज़ा तिब्बी रिपोर्ट। ख्याल रहे कि नवाज शरीफ की ताज़ा तिब्बी रिपोर्ट lahore हाई कोर्ट में जमा करा दी गई है, जिसके मुताबिक डॉक्टरों ने नवाज शरीफ को सफ़र करने से रोका हुआ है। रिपोर्ट में कहा गया है कि नवाज शरीफ कोरोनरी एंजियोग्राफी होने तक अद्वियात लेते रहें, सेहत सेंटर के करीब ही रहें, एंजियोग्राफी कराए बगैर लंदन से ना जाएं। नवाज शरीफ इलाज के बगैर Pakistan गए तो उनकी हालत बिगड़ सकती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि बेगम कुलसुम नवाज की वफात के बाद नवाज शरीफ ज़्यादा दबाव में हैं। ज़हनी दबाव से उनकी बीमारी मजीद बिगड़ सकती है। ये मेडिकल रिपोर्ट अमजद परवेज़ एडवोकेट की वसातत से अदालत में जमा कराई गई है। मुबैना पुलिस मुकाबले में डाकू मारा गया। karachi के इलाके सुराब गोड में मुबैना पुलिस मुकाबले में एक डाकू मारा गया, जबकि उसका दूसरा साथी फरार होने में कामयाब हो गया। मुलजिम से असलहा बरामद कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक दो मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान शहरियों से लूट मार में मसरूफ थे। दो तरफा फायरिंग के तबादले में एक मुलजिम जख्मी हालत में गिरफ्तार हुआ, जबकि उसका साथी फरार हो गया। पुलिस का कहना है कि जख्मी मुलजिम को मोबाइल में डालकर फरार मुलजिम का पीछा किया गया। फरार मुलजिम पुलिस को पीछे आता देखकर फायरिंग करके दोबारा फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार जख्मी मुलजिम भी क्रॉस फायरिंग के दौरान फरार होने की कोशिश कर रहा था। जख्मी मुलजिम को दूसरे मुकाबले में दोबारा गोली लगी, जिसके नतीजे में वो हलाक हो गया। पुलिस का बताना है कि मुलजिमान की फायरिंग से पुलिस मोबाइल को भी नुकसान पहुंचा है। हलाक मुलजिम से असलहा, मसरूका पर्स, मोबाइल फोन, चाबियां और नकदी बरामद कर ली गई है। पुलिस के मुताबिक हलाक मुलजिम से बरामद मोबाइल फोन के राब्ते से किसी ताजिर का मालूम हुआ। मुलजिम से 125 मोटरसाइकिल बरामद, जिसकी तस्दीक की जा रही है। हलाक मुलजिम और फरार मुलजिम की शनाख्त भी मालूम की जा रही है, जबकि बरामद शुदा असलहा को फॉरेंसिक के लिए भिजवा दिया जा रहा है।
रोज़नामा अलिफ इस्लामाबाद, karachi, हैदराबाद, ठट्टा, सकर से बयक वक्त शाये होने वाला बड़ा अखबार। sindh भर के तमाम न्यूज़ पेपर स्टॉल पर दस्तयाब। आप आज ही पढ़े रोज़नामा अलिफ।
नए बल्दियाती निज़ाम पर अमल दरामद मौखर करने का फैसला। sindh हुकूमत ने नए बल्दियाती निज़ाम पर अमल दरामद मौखर करने का फैसला कर लिया है। ज़राए के मुताबिक महकमा बल्दियात ने sindh काबीना को तहरीरी तौर पर एक दरख्वास्त की है कि बल्दियाती निज़ाम पर अमल दरामद को मौखर किया जाए। ज़राए ने बताया कि sindh हुकूमत को महकमा बल्दियात की जानिब से नए बल्दियाती निज़ाम पर 1 जुलाई तक अमल दरामद मौखर करने की दरख्वास्त की गई है।
दरख्वास्त के बाद बल्दियाती निज़ाम पर अमल दरामद मौखर करने का मामला sindh काबीना के एजेंडे में शामिल कर दिया गया है और अब sindh काबीना के कल के इजलास में इसकी मंजूरी के बाद नए बल्दियाती निज़ाम पर अमल दरामद को बाज़ाब्ता तौर पर मौखर कर दिया जाएगा। वाज़ेह रहे कि नए बल्दियाती निज़ाम के तरमीमी बिल पर sindh की अपोजिशन जमातों की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया है। जमात इस्लामी karachi के अमीर नईमुर रहमान की क़यादत में sindh असम्बली के बाहर एक महीने तक धरना दिया गया। जमात इस्लामी ने karachi के अहम शाहराएं बंद करने का भी ऐलान किया था, ताहम उसकी नौबत नहीं आई और sindh हुकूमत और जमात इस्लामी के माबैन तरमीमी बिल पर एक मुआहिदा तय पा गया, जिसके बाद उन्होंने धरना ख़त्म कर दिया। ताहम अब दीगर जमातें सरापा एहतजाज हैं। उन्होंने sindh हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान होने वाले मुआहिदे को भी मुस्तरद कर दिया है। PTI की जानिब से घोटकी ता karachi मार्च का भी ऐलान किया जा चुका है, जिसमें वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी भी शिरकत करेंगे। नैब की खातून अफसर के दायर करदा रेफरेंस में सरकारी अफसर को 10 साल की सज़ा। आमदन से ज़ायद असासों के केसेस में नैब को एक और कामयाबी मिल गई है। एक CDA अफसर को 10 साल की सजा सुना दी गई है। तफसीलात के मुताबिक सरकारी अफसरान के आमदन से ज़ायद असासों के खिलाफ केसेस में नैब की एक और कामयाबी सामने आ गई। नैब रावलपिंडी के रेफरेंस में कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के एक अफसर को 10 साल सजा सुना दी गई। Deputy director CDA Ghulam Murtaza Malik पर 5 करोड़ 70 लाख जुर्माना भी आयद किया गया है। गुलाम मुर्तज़ा मलिक असासों के ज़राए आमदन न दिखा सके थे। एहतसाब अदालत रावलपिंडी ने जुर्म साबित होने पर सजा सुनाई। ये रेफरेंस नैब की तफ्तीशी अफसर मरियम बिनते सईद ने दायर किया था, जबकि एहतसाब अदालत में प्रोसिक्यूटर सरदार ताहिर अयूब ने केस की पैरवी की। वाज़ेह रहे कि गुलाम मुर्तज़ा मलिक सफ़ा गोल्ड मॉल केस में भी सजा याफ्ता हैं। बतौर अपोजिशन लीडर सेनेट अपना इस्तीफा वापस नहीं लूंगा, यूसुफ रज़ा गिलानी ने वाज़ेह कर दिया। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा यूसुफ रज़ा गिलानी ने वाज़ेह किया है कि बतौर अपोजिशन लीडर सेनेट अपना इस्तीफा वापस नहीं लूंगा। तफसीलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले यूसुफ रज़ा गिलानी ने एक इंटरव्यू में कहा कि बतौर अपोजिशन लीडर सेनेट अपना इस्तीफ़ा वापस नहीं लूंगा। बतौर अपोजिशन लीडर सेनेट इस्तीफ़ा पार्टी चेयरमैन को भिजवाया है। ज़राए का कहना है कि बिलावल भुट्टो ने यूसुफ रज़ा गिलानी का इस्तीफ़ा मुस्तरद कर दिया है। इसके बावजूद यूसुफ गिलानी का कहना था कि वो बतौर अपोजिशन लीडर सेनेट मज़ीद काम नहीं करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ यूसुफ गिलानी ने सेनेट इजलास में अदम मौजूदगी पर अपने ऊपर होने वाली तनकीद के बाद इस्तीफ़ा दिया था। इस इजलास में स्टेट बैंक खुद मुख्तारी बिल को हुकूमत ने मंजूर करा लिया था। ख्याल रहे कि सेनेट में स्टेट बैंक तरमीमी बिल पर अपोजिशन को एक वोट से शिकस्त हुई थी। वोटिंग के वक्त यूसुफ रज़ा गिलानी ऐवान में मौजूद नहीं थे। उनकी अदम हाज़िरी पर अपोजिशन के बाद जमातों ने उन्हें सख्त तनकीद का निशाना बनाया था, जबकि हुकूमती वज़रा ने गिलानी का शुक्रिया अदा किया। सेनेट में इज़हार ख़याल करते हुए यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि इतने अहम एजेंडे के लिए मौका मिलना चाहिए था, बिल कमेटी को भी नहीं भेजा गया। रात के वक्त बिल को एजेंडे पर लाना मुनासिब नहीं था। एजेंडा मेरा घर पर रात 1 बजे पहुंचा था।
कोहली टेस्ट की कप्तानी से भी दस्तबरदार, रिकी पॉन्टिंग हैरान। भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली ने वनडे फॉर्मेट की कप्तानी से हटाए जाने के बाद टेस्ट क्रिकेट की सरबराही से भी इस्तीफा दे दिया। T20 world cup 2021 में Pakistan के हाथों बदतरीन शिकस्त के बाद भारतीय क्रिकेट टीम के मायानाज बल्लेबाज विराट कोहली मुसलसल मुश्किलात का शिकार हैं और एक एक करके तमाम फॉर्मेट की कप्तानी से महरूम होते जा रहे हैं। विराट कोहली ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ खेली गई टेस्ट सीरीज के बाद टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी से इस्तीफा दे दिया गया है, जिस पर ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर रिकी पॉन्टिंग ने शदीद हैरानी का इजहार किया है। पॉन्टिंग ने ICC review ने एक शो में हैरानगी का मुजाहिरा करते हुए कहा कि ये हकीकत में हुआ, मैंने गुज़िश्ता IPL के पहले हाफ में विराट के साथ अच्छी बातचीत की थी। रिकी पॉन्टिंग ने कहा कि वो इस वक्त टेस्ट क्रिकेट से दूर रहने के बारे में बात कर रहे हैं, हालांकि उस वक्त वो टेस्ट मैच की कप्तानी जारी रखने के लिए कितने पुरजोश हैं। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान का कहना था कि कोहली की कप्तानी में भारतीय क्रिकेट टीम ने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई। रिकी पॉन्टिंग ने आखिर में कहा कि कप्तानी से किनारा कशी इख्तियार करने से विराट की बल्लेबाजी में मजीद निखार पैदा होगा, क्योंकि वो अपनी बैटिंग पर ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ कर सकते हैं। टोयोटा चांद पर चलने वाली गाड़ी बनाएगी। जापानी multinational automotive manufacturer company Toyota चांद की सतह के लिए गाड़ी बनाने पर काम कर रही है। गाड़ी को इस दहाई के आखिर में लॉन्च किया जाएगा। कंपनी की जानिब से कहा गया है कि टोयोटा जापान की स्पेस एजेंसी के साथ एक व्हीकल पर काम कर रही है, जिसके जरिए चांद की सतह पर चला जा सकेगा। ये मंसूबा 2040 तक इंसान के चांद पर रहने और फिर जिंदगी को मरीख पर ले जाने के पेश नज़र बनाया गया है। जापान स्पेस एजेंसी के इश्तराक से बनाई जाने वाली इस गाड़ी का नाम लूनर क्रूजर रखा गया है। ये नाम टोयोटा के लैंड क्रूजर्स पर रखा गया है। इस गाड़ी के लॉन्च इस दहाई के आखिर में की जाएगी। टोयोटा मोटर कॉरपोरेशन में लूनर क्रूजर प्रोजेक्ट के सरबराह टुकाओ साटो का कहना था कि ये गाड़ी इस ख्याल में मबनी है कि लोग बाहिफाजत गाड़ी में काम कर सकें, खा सकें, सो सकें और दीगर अफराद के साथ राब्ता कर सकें और ऐसा ही बैरून खला में किया जा सके। साटू का कहना था कि खला में जाकर हम शायद टेलीकम्युनिकेशन और दीगर टेक्नोलॉजी इतनी जदीद करने के काबिल हो जाएं जो इंसानी ज़िंदगी के लिए अहम साबित होगी। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की। न्यूज़ स्टूडियो में फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए RNN news. हमारे साथ रहिएगा।